Hello friends, welcome to my channel homely recipes by Pritha. आज मैं आप लोगों के साथ एक फ़िश का रेसिपी शेयर करूंगी। मैं बंगाली हूँ तो फ़िश के तरफ मेरा सॉफ्ट कॉर्नर थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन आज जो रेसिपी मैं शेयर करूंगी ये मेरी माँ की रेसिपी है और इस रेसिपी में ऑनियन और गार्लिक का यूज़ नहीं होता है। ये थोड़ा नॉर्मल fish curry से हटके है और इसका नाम है fish manohari. तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं ये रेसिपी। तो fish manohari बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम रोहू फिश लिया है। आप चाहे तो ये कतला या रोहू कोई भी फिश से बना सकते हैं। पहले मैं इस फिश को मैरिनेट करूँगी थोड़ा सॉल्ट और हल्दी डाल के। तो मैं इसको मैरिनेट कर रही हूँ। तो फिश को मैंने अच्छे से हल्दी और नमक लगा के मैरिनेट कर लिया है। इसको मैं 10 मिनट रेस्टिंग के लिए छोड़ दूँगी और तब तक मैं एक ग्राइंडिंग जार ले ली हूँ। ग्राइंडिंग जार में मैं यहाँ पे 2 टेबलस्पून खुसखुस या पोस्तो जो बोलते हैं वो डाल रही हूँ और ये है 2 tablespoon watermelon seeds, melon seeds मतलब तरबूज का जो बीज होता है वो, ये मैं डाल रही हूँ। मेलन सीड्स मार्केट में 4 मगज के नाम से भी अवेलेबल है, इजीली आप मार्केट से खरीद सकते हैं। और मैं यहाँ पे 3 बड़ा ग्रीन चिली ले रही हूँ। ये सारे चीज़ों का मैं एक पेस्ट बनाऊंगी। मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ इनिशियली, फिर इसका पेस्ट बनाएंगे। तो मैंने इसका ऐसा एक फाइन पेस्ट बना लिया है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसे कंसिस्टेंसी का पेस्ट हमको चाहिए। और अभी मैंने एक बोल में 3 टेबलस्पून दही ले ली हूँ। इसको मैं अच्छे से थोड़ा सा नमक डाल के फेंट रही हूँ। इसको भी हमें मसाले में मिक्स करना है। तो अभी मैंने एक पैन ले लिया है, उसमें तेल गरम कर लिया है। तेल अच्छे से गरम हो चुका है। अब मैं एक एक करके सारा फिश का जो पीसेस है उसको फ्राई कर लूँगी। तो सारे पीसेस को मैं डाल रही हूँ। फिश जो है इसको हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। ईच साइड को हम 2 मिनट तक फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा फ्राई करेंगे तो ये हार्ड हो सकता है। फिश को हमें हर साइड से हल्के से घुमा के फ्राई करना है, लेकिन ध्यान भी रखना है कि टूट ना जाए। फिश हमारा भी फ्राई हो चुका है। ऐसे ही गोल्डन ब्राउन जब हो जाएगा हम इसको निकाल लेंगे। अब मैं इसको निकाल लूँगी। तो मैं इसको निकाल के एक प्लेट में रख रही हूँ। और अभी मैंने एक दूसरा पैन ले लिया है, पैन को गरम कर लिया है और इसमें मैंने फिश फ्राई वाला तेल ही वापस से यूज़ कर रही हूँ, लेकिन थोड़ा सा मैंने तेल निकाल लिया है। और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टीस्पून काला जीरा।
फिर जीरा जैसे ही थोड़ा चटकने लगे मैं इसमें डाल दूंगी मसाले का पेस्ट, जो खुसखुस और वाटरमेलन सीड्स का पेस्ट हम बनाए थे उसको मैं इसमें डाल दूंगी। तो अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। फिर मैं इसमें फेंटा हुआ दही का पेस्ट भी डाल दूंगी और लो फ्लेम में इसको थोड़ी देर चला लेंगे। इस रेसिपी में हम अलग से पानी यूज़ नहीं करेंगे, इसलिए मैंने जो मसाला का पेस्ट बनाई थी उसका ग्राइंडर जार में थोड़ा पानी डाल के और दही के बोल में पानी डाल के एक साथ मिक्स करके फिर इसको डाल रही हूँ, अलग से पानी नहीं डाल रही हूँ। फिर इसको अच्छे से चला लेंगे और मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल रही हूँ और 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर। ये ऑप्शनल है, इस रेसिपी में वैसे तो रेड चिली पाउडर का यूज़ नहीं होता है, लेकिन मैं कलर के लिए थोड़ा सा डाल रही हूँ, आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हैं। और फिर अच्छे से इसको एक बार चला लेंगे। नमक फिर इसमें डाल देंगे और फिर अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और 10 मिनट तक इसको पकने देंगे ढक के लो फ्लेम पे। 10 मिनट बाद हम चेक करेंगे, मसाला जो है इसका कच्चापन चला गया है और इसमें थोड़ा बॉयल भी आ गया है। अब इसी स्टेज में मैं इसमें मस्टर्ड का पेस्ट डाल दूंगी। यहाँ पे मैंने 1 टेबलस्पून mustard पेस्ट लिया है, सरसों का पेस्ट, और इसको पेस्ट करते टाइम मैंने इसमें थोड़ा सा नमक और 2 ग्रीन चिली भी डाल दी थी। तो ये पूरा पेस्ट को मैं इसमें डाल रही हूँ और फिर अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और ये सरसों का पेस्ट जब तक अच्छे से पक ना जाए, कच्चापन चला ना जाए, इसको फिर से हम ढक के पका लेंगे। तो अभी इसको मैं ढक दे रही हूँ। 3-4 मिनट बाद हम एक बार चेक कर लेंगे। मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है, कच्चापन भी चला गया है मस्टर्ड पेस्ट का। अब हम इसमें फ़िश का पीसेस डाल देंगे। तो मैं एक एक करके फ़िश के पीसेस इसमें डाल रही हूँ। फिश के पीसेस डालने के बाद मैंने अच्छे से मसाले में फ़िश को मिक्स कर लिया है। अब इस स्टेज में हम थोड़ा सा नमक चेक कर लेंगे। थोड़ा सा नमक मैं डाल रही हूँ ऊपर से, और साथ ही मैं इसमें एक बड़ा ग्रीन चिली स्लीट करके डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं खाना है तीखा तो मत डालिए। और थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल मैं इसमें डाल रही हूँ, इससे इसका टेस्ट अच्छा होता है। सरसों के साथ मस्टर्ड ऑयल अच्छे से वो मिक्स होता है, टेस्ट बढ़ जाता है इससे। और फिर इसको पकते देंगे 4-5 मिनट तक लो फ्लेम पे।
तो और 5 मिनट बाद हमारा fish manohari बनके रेडी हो गया है। अच्छे से मसाला पक गया है और इसको अभी हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और 5 मिनट स्टैंडिंग टाइम के बाद सर्व करेंगे। तो देखिए हमारा fish manohari बनके तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। इसको आप घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करिए और गरम चावल के साथ ये बहुत ही अच्छा लगता है। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you so much.